Hey everyone, welcome back my channel. कैसे हो आप सब? मैं हूं Deepika, Deepika beauty secret channel से। तो friends, काफ़ी टाइम से मैं आप लोगों को video नहीं दे पा रही थी, इसका कुछ रीज़न है, नेक्स्ट video में मैं बताती हूँ। लेकिन अभी मैं एक cleanup की video आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो मैं सेल्फ़ करवाने वाली हूँ अपने स्टाफ से। तो पूरी cleanup की वीडियोस आप लोग देखना एंड इसका रिज़ल्ट भी ज़रूर देखना, क्योंकि ये जो facial किट है ये डायमंड facial किट है, शहनाज हुसैन का डायमंड है ये। और इसका रिज़ल्ट मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी कि कैसा इसका रिज़ल्ट है। ओके, तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, डायमंड की फर्स्ट स्टेप क्लेंजर है, सेकंड स्टेप इसका स्क्रबिंग है, थर्ड स्टेप इसका क्रीम है, फोर्थ स्टेप इसका जेल है एंड फिफ्थ स्टेप सेम जैसे बाकी facial किट में पैक होती है वैसे ही पैक है। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, मेरे स्टेप सारे cleanup के में जो प्रोडक्ट लगेंगे वो सारे ट्रे में निकाल रहे हैं, ताकि जो अगर वो मेरा करेंगी तो जो उनका हैंड यूज़ होगा वो प्रोडक्ट में उनका हैंड ना जाए। इसीलिए साफ़ सुथरे से हाइजीनिक तरीके से हमें काम करना है। एंड जो लोग सीख रहे हैं ना, उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है कि अगर आप cleanup करना चाहते हो किसी का तो ऐसे कर सकते हो। ओके, एंड ये देखिए मेरी skin है, कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा मेरी skin पे tainning हो गई है। जैसे कि मैंने पहले भी वीडियोस में बोला था कि अभी कुछ टाइम से थोड़ी मैं बिज़ी चल रही हूँ, जिसके कारण मेरे skin पे टैन हो गई है बहुत ज़्यादा। मुझे भाग दौड़ का काम ज़्यादा करना पड़ रहा था, इधर उधर मुझे जाना भी बहुत ज़्यादा पड़ा है, जिसके कारण मेरी skin पे tainning हो गई है। अब tainning वाले skin पे हमें क्या करना चाहिए, कुछ टाइम पहले मैंने डिटैन भी किया है अपने skin पे एंड आज मैंने सोचा डिटैन करने के बाद मैंने facial भी लिया एंड उसके बाद मैंने सोचा अब मैं पंद्रह दिन में cleanup लेती हूँ, क्योंकि जितनी skin पे tainning हो चुकी है ना, इस पर मुझे skin केयर बहुत ज़्यादा करनी है और कुछ टाइम में मुझे अपने skin में बहुत ही अच्छे से जो tainning है उसे रिमूव करना है और अपने skin को फिर से रिकवर करना है, जैसे मेरी skin पहले थी वैसे। तो बहुत से लोगों का ये पूछते हैं, बहुत लोग पूछते हैं मेरे पास आते हैं तो कि मेरी skin बहुत ज़्यादा टैन हो गई है, बहुत ज़्यादा काली पड़ गई है, बहुत ज़्यादा डस्ट बैठ गया है, तो हम कैसे कर सकते हैं। तो step by step मैं आप लोगों को दिखाती जाऊंगी। पहले मैंने facial की video ली है, वो भी मैं आप लोगों को video एडिट करके दूंगी एंड डी टैन की जो facial के डी टैन की जो video मैंने ली है वो भी मैं आप लोगों को एडिट करके दूंगी। ओके, तो मैं आप लोगों को रीज़न बना बताती हूँ कि क्यों मैंने इतने दिन से video आप लोगों को नहीं दिया। एक्चुअली जिस फ़ोन से मैं video आप लोगों के लिए बना रही थी उस वो वाला जो फ़ोन है वो मेरी चोरी हो गई, किसी ने मेरे हाथ से खींच ली एंड मैं कुछ भी नहीं कर पाई। मैंने एफआईआर वगैरह करवाया है, करवाने एफआईआर करवाने के लिए मैं जाती रही कई बार, तो मुझे पुलिस स्टेशन में मुझे पुलिस मिले नहीं रहे थे स्टेशन में। तो।
पुलिस स्टेशन में जाती रही, जाते हुए फिर मेरी एक बार मेरी बात हुई उनसे और फिर मैंने ये सब करवाया। और एक ही जगह जाने से एफ I R note नहीं हो जाती है, कई जगह हमें दौड़ना पड़ता है, जिसके कारण मुझे वन वीक तो मेरा उधर चला गया। एंड अपने स्टूडियो को मैंने अपने मेकअप अपने जो मेरा छोटा सा पार्लर था उसे मैंने एकेडमी एंड स्टूडियो में कन्वर्ट कर दिया है, जहाँ पर लोग सीखने भी आ सकते हैं। पहले भी मैं सिखाती थी, लेकिन कहते हैं ना स्टार्टिंग में हम छोटे ही काम शुरू करते हैं, उसके बाद धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हैं। ओके, तो फिर मैंने कहीं और अपने एकेडमी को शिफ्ट किया है, जहाँ मुझे पंद्रह से बीस दिन लग गए थे। और अगर आपने देखा होगा, इंस्टाग्राम देखा होगा, तो वहाँ पर मैंने एक रील डाली थी, क्योंकि काम के दौरान फेस पे इतना ज़्यादा डस्ट बैठ गया था और हालत भी इतनी ख़राब हो गई थी कि मैं वीडियो डालना नहीं चाह रही थी। लेकिन एक रील मेरी बनी हुई है जहाँ पे आप देखोगे मेरा सेटअप चल रहा था। ओके, और पार्लर टूर मैं कराऊंगी आप लोगों के साथ, मैं आप लोगों को दूंगी, क्योंकि वहाँ पर जो पार्लर मैंने टूर करवाया था वो मेरा पार्लर था। यहाँ पे मैंने एकेडमी बनाई है एंड स्टूडियो मुझे एक और अभी सेटअप करनी है, जिसकी वीडियो भी मैं आप लोगों को ज़रूर दूंगी। इस कारण मैं फ़ोन आप लोगों को फ़ोन नहीं था, जिस कारण मेरा फ़ोन चोरी हो गया, इसी कारण मैं आप लोगों को वीडियोस कंटिन्यू दे नहीं पा रही थी, मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई। तो अभी मैंने आप लोगों को वीडियो देने के लिए मैंने फिर से बाय किया है। मेरे हस्बैंड ने मुझे एक फ़ोन लेकर दिया है एंड इसके बाद मुझे आईफोन भी लेनी है, तो जब तक मैं आईफोन नहीं लेती हूँ तब तक इसी फ़ोन से आप लोगों को वीडियो मिलेगी। एंड इसका भी जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी है और आप लोगों को अब वीडियो कंटिन्यू मिलती रहेगी। तो आप यहाँ पर स्टेप देख सकते हैं, जब हम Cleanup करते हैं, जब हमारी स्किन पर टैन हो जाती है तो हमें मसाज भी थोड़ा देना पड़ता है एंड किट पे भी डिपेंड करता है एंड हैंड मूवमेंट पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। तो आप मेरे यहाँ पर देख सकते हैं मेरे जो स्टाफ है वो कितने अच्छे से Cleanup की है। अगर इनके हैंड से अगर facial भी करवाता है ना तो glow भी बहुत ही अच्छी आती है। क्यों यहाँ पर क्योंकि मैंने मेकअप एंड हेयर में मैं ज़्यादा ही आ, मैं काम करती हूँ एंड जो ब्यूटिशियन का काम है वो मेरे स्टाफ संभाल लेती हैं। ओके, तो आप पूरी Cleanup के video देखना, यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे आपको रिजल्ट दिखेंगे एंड मसाज के स्टेप दिखेंगे। अगर आपको स्टेप नहीं आती है, अगर आप ग्लोइंग के लिए स्टेप करना चाहते हैं, कितनी देर करना चाहिए, ये सारी क्लासेस में तो मैंने आप लोगों को step by step सब कुछ समझाया है कि कितनी देर आप कर सकते हो, कौन कौन से स्टेप कर सकते हो। एंड अगर आपकी स्किन में टैन हो गई है, जैसे कहते हैं ना हमारे स्किन पे ब्लैक एरिया भी कई जगह हो गए हैं, तो वो टैन होती है जिसके जिससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डार्क दिखने लग जाता है, हमारी स्किन टैन दिखने लग जाती है, तो हमें उसे भी रिमूव करना है। तो आप देखो कितनी देर मेरी जो स्टाफ है वो स्क्रबिंग कर रही है और इनका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा ये देती है। अगर किसी का भी facial एंड cleanup करवाती है, करती हैं ये, किसी ने भी करवाया इनके हैंड से तो रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे होते हैं। मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। अगर यहाँ पर मेरे पास लोकल जो रहते हैं, मैं बहुत ही जल्द आप लोगों को लोकेशन डाल दूँगी, एड्रेस यहाँ का दे दूँगी, यूट्यूब के स्टोरी में मिल जाएगी, स्टेटस में मिल जाएगा आपको, ओके। और नहीं तो इंस्टाग्राम में भी रील्स वगैरह डलते तब भी आपको मिल जाएंगे, और नहीं तो आपके पास नंबर है उसमें आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। एंड बहुत ही जल्द मेकअप के क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं। मेकअप हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे ये आप लोग आ, को मैं पहले ही बता दूंगी, आप लोगों को स्टोरी डाल दूंगी, ओके। जैसे बेसिक कोर्स होते हैं, पहले हमें बेसिक करनी होती है, जो सीख रहे हैं जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ, जो मेकअप के कोर्स करेंगे उनको पहले बेसिक सीखनी होगी, उसके बाद एडवांस सीखना होगा। और मेकअप जब हम सीखेंगे तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी, step by step आप लोगों को मिलती जाएगी, ओके। तो चलिए cleanup को एंड करते हैं, अभी बहुत टाइम है, अभी तो हमारा स्क्रबिंग हो रही है। तो आप लोग देखते जाइए कि स्क्रबिंग में हम कौन-कौन से स्टेप कर रहे हैं, क्रीम में हम कौन-कौन से स्टेप कर रहे हैं। एंड उसके बाद लास्ट तो पैक है, क्योंकि इसमें जो cleanup का जो स्टेप होते हैं उसमें थ्री स्टेप्स होते हैं, उसमें थ्री प्रोडक्ट ही लगते हैं। Cleanup में हम ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं देते हैं, ओके। तो सबसे पहले तो स्क्रबिंग होगी, जो अभी तक मेरे सामने स्क्रबिंग की है और इतना टाइम कोई भी नहीं देता है, ये भी आप देख लेना, और रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे आते हैं, ओके। और मैंने कोशिश तो की है कि रोज़ वाटर यूज़ हो, और इन्होंने किया भी है, लेकिन जब हम क्लीन करते हैं तो उस टाइम वाटर यूज़ करना पड़ता है। एंड टिश्यू हमने यूज़ की है, जिससे एक बार रिमूव करो उसके बाद उससे यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हमारी जो क्लाइंट होती है, बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे हैं जो काफ़ी टाइम से अपनी skin की केयर बिल्कुल भी नहीं किया उन्होंने, तो उनकी skin बहुत ही ज़्यादा टैन वाली होती है। तो बहुत से लोगों को देखा है मैंने स्पंज वगैरह यूज़ करते हैं, तो मेरा मानना है कि स्पंज वगैरह यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो रीयूज़ तो ज़रूर हो जाती है, लेकिन वो किसी के skin पे लगी हुई है, फिर आप उसे अच्छे से वॉश करते हो और उसके बाद किसी और पे यूज़ करते हो। और टिश्यू ऐसा है कि आप एक बार किसी क्लाइंट पे यूज़ करोगे उसके बाद उसे फेंक दोगे। ऐसे ही हम ग्लव्स भी यूज़ करते हैं जब हम कलर वगैरह करते हैं, और उसे एक बार यूज़ होती है उसके बाद हम फेंक देते हैं। तो ये होती है कि हाइजीनिक तरीके से हमें कैसे काम करनी है, जिससे कि हमारी जो क्लाइंट आती है वो उनके स्किन पे अच्छा रिजल्ट आए, इसलिए वो facial cleanup लेने आती हैं। और कई बार उनका अच्छे से नहीं करने के बाद उनका जो, उनको जो हम सर्विस देते हैं वो हम अच्छे से नहीं दे पाते हैं, जिसके कारण उनके स्किन पर एलर्जी भी हो जाती है। जैसे बहुत लोग बोलते हैं ना कि कौन सा facial किट करोगे, कौन सा आप cleanup करोगे जिससे कि मेरे स्किन पे glow आए। तो हम तो सजेस्ट उनको कर देते हैं कि आप ये लो जिससे कि आपके स्किन के अकॉर्डिंग ये आपके स्किन के लिए सूटेबल रहेगी। लेकिन जब हम हाइजीनिक तरीके से काम नहीं करते हैं ना तो आ, उनके स्किन पे एनर्जी हो एलर्जी हो जाती है।
और उनकी स्किन पे तरह तरह की प्रॉब्लम होती रहती है। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना है कि हम ऐसे काम करें कि उनके स्किन पे किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। और स्किन बहुत ही ज़्यादा किसी के स्मूथ होते हैं, बहुत ही ज़्यादा किसी के सेंसिटिव होते हैं, तो इसका भी ध्यान देना है। जैसे अगर हम प्रेशर दे रहे हैं, स्किन पे मसाज हो रही है, तो कितने प्रेशर में हमें करना है, कितना ज़्यादा हमें उनको प्रेशर देना है। अगर स्किन उनकी नॉर्मल है तो आप मीडियम दो, बहुत ही ज़्यादा नहीं देना है। बहुत ज़्यादा प्रेशर देने से ऐसा नहीं होता कि glow आती है, ओके। लेकिन अगर स्किन पर टैन है तो हमें प्रेशर देना पड़ता है ताकि उनके स्किन में जो टैन है वो रिमूव हो जाए। और ऐसा भी नहीं है कि एक बार आप लोगे तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी, टैन सारा ख़त्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। आपको सेटिंग लेनी ही पड़ती है। अगर बहुत ज़्यादा टैन हो जाती है तो थ्री फोर सेटिंग लेनी पड़ती है, जो मैं खुद भी ले रही हूँ, क्योंकि सेटिंग लेनी बहुत ज़रूरी है। एक बार से कुछ ज़्यादा रिज़ल्ट नहीं आता, लेकिन बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ जाती है। ओके, तो आप देख सकते हैं हमारा स्क्रब तो कंप्लीट हो गया था। अब यहाँ पर क्रीम कर रही हैं, क्रीम की मसाज दे रही हैं। और क्रीम की मसाज के स्टेप आप देख सकते हो कि कैसे हमें करना चाहिए। जिन्होंने बेसिक कोर्स की है, ब्यूटिशियन का कोर्स जिन्होंने मेरे से लिया है, वो लोग ये ज़रूर देखें कि उनका फिर से उनका जो माइंड है वो फिर से एक काम करने के लिए उनको पता चलेगा कि हमें और कौन-कौन से स्टेप करने चाहिए। बहुत सारे स्टेप मैंने बता दिए हैं। और अगर आप cleanup facial कर लेते हो तो कुछ स्टेप को आप ऐड कर सकते हो, जिससे कि आपको आपके जो क्लाइंट है ना उनको और अच्छा glow मिल सके और वो आपके पास दोबारा आए। ओके, क्योंकि मैंने यहाँ पर दो से तीन सेटिंग में ले चुकी हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। जितनी हम मेरे स्किन पर टैन हो चुकी थी उससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। तो ऐसा नहीं है कि मैं अभी cleanup की video दे रही हूँ तो आप भी cleanup लो, facial भी ले सकते हो। Facial बहुत अच्छा है। मैंने cleanup इसलिए ली है कि इससे ठीक पंद्रह दिन पहले मैंने facial ली है, उसमें ब्लीच भी लेती हूँ।
तो पंद्रह दिन बाद हमें cleanup लेना चाहिए, क्योंकि हम पंद्रह दिन बाद facial नहीं ले सकते। अगर जो हम कंटिन्यू अपनी skin के केयर करते हैं तो पंद्रह दिन बाद facial एंड ब्लीच नहीं लेना है। Cleanup आप ले सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो आप नोज़ एरिया में, माउथ एरिया में एंड फोरहेड में बहुत ही अच्छे से मसाज देना एंड जैसे मेरे स्टाफ दे रही है वैसे ही आपको देना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि जहाँ पर आपके एरिया ब्लैक है ना, वहाँ पर मसाज की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अब आप देख सकते हो कि मेरे चिक्स में ज़्यादा रिजल्ट आ रहा है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी रिजल्ट आ रही है। अभी वॉश भी नहीं किया है, मेरे skin को क्लीन भी नहीं किया है, फिर भी चिक्स पे मेरे glow आ रही है। और मेरे फोरहेड पे एंड माउथ एरिया में टाइम ज़्यादा है, जिसके करके वहाँ पर glow नज़र नहीं आ रही। तो अभी मुझे सेटिंग और भी लेनी है। और बहुत से लोग बोलते हैं ना एक ही बार में रिज़ल्ट आ जाता है, ठीक है रिज़ल्ट आती होंगी, लेकिन उसका जो facial किट भी होगा ना वो अच्छे से अच्छे यूज़ करती होंगी। लेकिन मुझे लगता है एक बार में कोई भी facial किट इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं देगा। अगर देगा भी तब भी आपको skin की केयर फिर करनी पड़ेगी, पंद्रह दिन बीस दिन एक मंथ में करनी पड़ेगी। ओके, और बहुत से लोग ऐसे भी हैं कि एक बार लेके छः महीने बैठ जाते हैं और उनको लगता है कि मैंने facial करवाया हुआ है और मेरी skin ऐसी ही रहेगी जैसे मैंने करवाया था जब मुझे जैसा मिला था। तो skin केयर करनी पड़ती है और करते रहने से हमारी skin glow करती है, टैन वगैरह नहीं होती है। इन सब बातों का ध्यान देना पड़ता है। ओके, तो आपने देखा कितने अच्छे से नोज़ एरिया में, माउथ एरिया में एंड फोरहेड में इन्होंने मसाज दिया है, जिससे कि जितनी भी टैन थी वो रिमूव हो रही है। अब इसके बाद मैं कौन सा facial लूँगी ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। अभी मैंने डायमंड का लिया है। डायमंड का लिया इसलिए क्योंकि मुझे थोड़ा glow चाहिए था। और इससे पहले मैंने लोटस का facial लिया था, जिसका रिज़ल्ट तो बहुत ही अच्छा है, किसी के कंपेयर में नहीं है। लोटस की जो रिज़ल्ट है ना वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और लोटस का जो प्राइस है वो भी ठीक ठाक ही है, जो शहनाज हुसैन का है एंड और भी ओ थ्री प्लस है। ओ थ्री प्लस की जो रिज़ल्ट है वो तो है ही अपनी जगह में बहुत अच्छी है, शहनाज हुसैन की भी बहुत अच्छी है। और जो लोटस है, लोटस के जो प्राइस है उसके हिसाब से लोटस भी बहुत अच्छा है। ओके, तो देखिए यहाँ पर क्रीम की मसाज देने के बाद क्रीम को ऑब्जर्व कर दिया जाता है मसाज कर करके। ओके, उसके बाद इसे हम फिर से मसाज करके निकालते हैं और उसे क्लीन कर देते हैं, जो इन्होंने कर दिया है। अब लास्ट स्टेप जो हमारा है वो है फेस पैक। पहले तो फेस पैक के जो कलर मैंने देखा ना, तो मैंने सोचा यार ये facial किट की कलर कैसी है, लेकिन facial किट जो बनाई गई है उसमें कुछ सोचकर ही ऐसे बनाया गया होगा, कलर कुछ ऐड किया जाता होगा या जो भी एंड ऑल। ओके, लेकिन मुझे इसके रिज़ल्ट अच्छी मिली है।
तो अब मुझे लास्ट रिज़ल्ट आप लोगों को दिखाना है कि लास्ट रिज़ल्ट कैसी है, स्किन पे ग्लो आई है या नहीं, क्योंकि बहुत से लोग कराने के साथ साथ ही बोलते हैं कि ग्लो नहीं आई या फिर ग्लो कब आएगी। और मेरा मानना है कि आपको थोड़ा टाइम देना चाहिए। कई facial की cleanup के रिज़ल्ट साथ में मिल जाते हैं और कई आने में टाइम मिलते हैं। और जब भी आप facial cleanup किसी को भी देते हो ना, उनको सजेस्ट करना है कि आपको शॉप से फेस को वॉश नहीं करना है, आप नॉर्मल वाटर से कीजिए। और अगर आप कोई भी फेस वॉश यूज़ कर रहे हो, कोई अगर आप फेस वॉश यूज़ कर रहे हो, ठीक है, अगर आप फेस वॉश यूज़ कर रहे हो तो फेस वॉश भी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे बहुत लोगों की चॉइस है फेस वॉश, कई लोग डव की शॉप यूज़ करते हैं, कई लोग पियर्स की शॉप यूज़ करते हैं, ठीक है, आप जो भी करते हो वही कीजिएगा, लेकिन बारह से चौबीस घंटे के बाद कीजिएगा, क्योंकि उस टाइम तक आपकी स्किन सेंसिटिव रहती है, आपके स्किन में मसाज हुआ रहता है। और जैसे मैं तो अपने ही एकेडमी में हूँ तो मैं कोई सीरम यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि सीरम यूज़ करने से हमारी स्किन थोड़ी ऑयली हो जाती है। अगर आपको घर जाना है, कहीं से भी करवाया और घर जाना है, तो आप सीरम ज़रूर ले लें साथ में। facial किट के साथ हमें सीरम भी ज़रूर दिया जाता है। उससे क्या होगा कि उस पर आपकी जो डस्ट है वहीं पर रुक जाएगी, अंदर नहीं जाएंगी। हमारे स्किन के जो ओपन पोर्स है वो खुल जाते हैं। ओके, यहाँ पैक हो गई है। दस मिनट के बाद हमने रिमूव करना है। तो मैंने इनको बोला था कि आपको रो, रोज़ वाटर से करना है, क्योंकि मैं रोज़ वाटर से करती हूँ। क्लीन करने के लिए वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप देख सकते हो क्रीम को हमें थोड़ा दो मिनट के लिए मसाज देना है, जिससे कि रिमूव बहुत ही अच्छे से हो। तो इन्होंने रोज़ वाटर से स्प्रे किया है। अभी थोड़ा सा मसाज होंगे, दो से तीन मिनट मसाज कर सकते हैं, जितनी जल्दी ये मसाज करके रिमूव हो जाए। ओके, क्योंकि अगर हम मसाज नहीं करेंगे रिमूव करने में हमें टिश्यू से दिक्कत होगी। स्पंज वगैरह हम यूज़ करते नहीं हैं, और वैसे भी मसाज देनी चाहिए ताकि जो पैक के मॉइस्चराइज़र है वो आपके स्किन को मिल पाए। ओके, तो चलिए अब यहाँ पर हो चुकी है, अब ये रिमूव करेंगी। और यहाँ पर मैंने पूरे स्टेप आप लोग को दिखाया है, कहीं भी video को फास्ट नहीं किया है। यहाँ पर क्लीन हो रही है इसलिए मैंने यहाँ पर कर दिया है, लेकिन पूरी video में आपको कहीं भी फास्ट किया हुआ नहीं दिखेगा। पूरे स्टेप मैंने क्लोजली से दिखाने की कोशिश की है, पूरी क्लोज दिखाया गया आप लोगों को। और पंद्रह मिनट की cleanup तो होती ही है, लेकिन हमारा जो स्टेप है वो अठारह मिनट से भी ऊपर चला गया है। ओके, तो बहुत ही अच्छे से इन्होंने किया है, रिज़ल्ट बहुत अच्छी लगी। अब आप बताओ कि ये cleanup की रिज़ल्ट आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर करना, न्यू हो सब्सक्राइब ज़रूर करना।